क्राइम मदारी गुरुगराम में गैंग्स्टर के निशाने पर आया एक और शराब कारोबारी पटोधी में शराब कारोबारी है उम नगर पाली का प्रधान के घर पर तावड तोड फाइरिंग गैंग्स्टर ने विदेश से कॉल कर मांगी ठेके में फिफ्टी परसेंट की हिस्सेदारी खोड गाउ में दो शराब कारोबारी भाईयों की फनवरी में हुई थी हत्या साइबर सीटी गुरुगराम का पटोधी इलाका इन दिनों गैंग और गोली की दहशत में है आज एक बार फिर शराब कारोबार के वर्चस्व की जंग की बानगी देखने को मिली जब मोटर साइकल पर सवार होकर आए दो हत्यार बंदबदवाशो ने पटोधी के शराब कारोबारी एवम नगरपाली का प्रधान चंद्रभान सहेगल के घर पर की अंधा धंद फाइरिंग इससे एक दिन पहले किसी रोहित नाम के सक्स ने सहेगल को फोन कर दी थी चेतावनी और गोल्डी बरार नामक गेंग्स्टर ने वाट्स अप काल कर सहेगल से ठेके में 50% का मांगा हिस्सा इसके बाद से पूरे इलाके में दहशत का माहूल बना है प्रधान के घर के बाहर लगे CCTV कैमरे में पूरा घटना क्रम कैद हो गया जिसकी मदद से अब अपनी पुलिस जी गोली चलाने वाले बदमाशों की पहचान कर उन्हें अरेस्ट करने का प्रियास कर रही है गैंग शराब और गोली का कनेक्शन खोड़ गान के ठाकरान बन्धो की हत्या से भी जुड़ा है क्योंकि शराब कारोबारी चंद्रफान सहगल ठाकरान बन्धों के पार्टनर रहे हैं और संभाल रहे हैं अब पूरा कारोबार जाहिर है ठाकरान बंधों के हत्यारे शराब कारोबार में वर्चा सुकी जंग जारी रखे है और उन्होंने एक बार फिर अपने पुलिस जी को ठेंगा दिखा कर दिन दहाडे कर दी प्रधान के घर पर फाइरिंग और आसानी से हो सहेगर ने पुलिस को दी शिकायत में कहा है कि उसके पास मंगलवाद दो पहर विदेशी नमबर से फोन आया और फोन करने वाले ने बोला कि वहर रोहिद बोल रहा है और घर के बाहर खड़ा है उसके बाद लारेंस बिसलोई गैंग के गैंस्टर गोल्डी पराड ने फोन पर धमकी बरे लहजे में बोला कि वह शराब के ठेके भी लेगा और उसमें पचास फीस्दी का हिस्सा भी होगा हर ठेके पर नाम होगा आजय जेलदार का और अगर हिस्सा नहीं मिला तो सारे परिवार की मोत की जिम्मेदारी तेरी होगी जब प्रदान ने कहा कि वह ये का परोबार ही छूड़ देगा तो इस पर गोल्डी बरार बोला कि रुपे भी तू लगाएगा और हिस्तेदारी भी हमारी होगी नहीं तो एक अफते में परिणाम देख लाए ना और जट से काट दिया फोन गुरुगराम में बदमाश कितने बेखोफ है ये देखिए सी सी टीवी फुटेज जिसमें चंद्रभान सैगल के घर पर दो बदमाश मुह पर मास्क लगा कर आए दोनों ने घर के बाहर बाई को खड़ा किया और फिर एक के बाद एक छे राउंड किये फायर गोलिया मकान की दिवारों और खिडके ओपर लगी जिससे खिडके का काच भी तूट गया इस मामले में डी सी पी माने सर मनबीर सिंग ने बताया कि पटोधी थाने में मामला दर्जकर चाच शुरू कर दी है बदमाशों की धर पकड़ के लिए कई टीमे कर रही है काम और जल्द ही आरोपियों को किया जाएगा गिरफतार इसमें दो भाई फरवरी में कवा चुके हैं अपनी जान वही अब एक और शराब कारोबारी है भै के साए में ऐसे में देखना होगा अब अपनी पुलिची कैसे कसेगी इन गैंक्स्ट्रों पर शिकन जा तो करिए इंतजार और देखते रहिए क्राइम मदारी अबर आपसे छोट ना पाएगा